Himachal Pradesh के 6 पर्वतारोहियों की युवा टीम व्हाइट एक्सपीडिशन ने मात्र 3 दिन में जनजातीय जिला लाहौल स्पीति घाटी में बर्फ से ढकी 6303 मीटर ऊंची चोटी चाऊ चाऊ कोंग निल्डा को फतेह किया है। इसके बाद आज 5 पर्वतारोहियों ने राजभवन में राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल से भेंट की और अपने अनुभवों को साझा किया। इस दौरान राज्यपाल ने कहा कि उन्हें काफी प्रसन्नता है कि इन युवाओं द्वारा 6303 मीटर ऊंची चोटी चाऊ चाऊ कांग निल्डा को फतेह किया गया है। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश में इसका अभी प्रमोशन नहीं हुआ है और सरकार और प्रशासन को इसे प्रमोट करने की आवश्यकता है, जिससे समाज के लोग इसको जानेंगे और हिमाचल पर्यटन की दृष्टि से और विकसित होगा।
देखिए, व्हाइट एक्सपीडिशन के बच्चे आए थे और मुझे प्रसन्नता इस बात की है कि उन्होंने लाहौल स्पीति के चाऊ चाऊ कोंग जो है निल्दा जो चोटी है, जिसकी ऊंचाई 6000 फीट से अधिक है, 6303 फीट की है, तो उसकी चढ़ाई उन्होंने किया है। क्योंकि हिमाचल प्रदेश में अभी इसका प्रमोशन नहीं हुआ है, नहीं तो निश्चित रूप से ये कहीं कहीं समाज के लोगों के द्वारा, सरकार के लोग के द्वारा भी इसका प्रमोशन होना चाहिए। जहां आज हिमाचल को टूरिज्म की दृष्टि से देखा जा रहा है, तो जब ये प्रमोट हो जाएगा तो अन्य जगहों के लोग भी, अन्य लोग जो माउंटेनियरिंग करते हैं वो आकर के हिमाचल में की चोटियों पर चढ़ाई करेंगे। उन चोटियों का चढ़ाई करने के बाद जब वो जाएंगे तो समाज के लोग उसको जानेंगे, उससे एक हिमाचल की और प्रशंसा होगी, प्रगति होगी, अर्थव्यवस्था में भी उसको वो उन्नत करेगा। तो इस नाते आज ये बच्चे केवल इस नाते नहीं आए हैं कि अपने को बताने के लिए, बल्कि यह बच्चे हिमाचल की अर्थव्यवस्था को विकास देने के लिए आए हैं। और अभी एक बच्ची उसमें कह रही थी कि इससे नशा करने वाले लोग भी दूर होंगे और इससे जुटेंगे खेलों से, तो वह भी एक बहुत बड़ी बात होगी। जिस नशा के नाते हिमाचल आज बर्बाद होने जा रहा है, उससे भी उसका बचाव होगा। मैं इन लोगों के लिए सफलता की कामना करता हूं और मैं समाज से, सरकार से भी इस बात की अपील करूंगा कि इसको प्रमोट करने के लिए वो आगे आए।
वहीं पर्वतारोहियों ने जहां अपने अनुभवों को साझा किया, तो वहीं सरकार से रेस्क्यू के क्षेत्र में कार्य करने की गुहार लगाई ताकि हिमाचल में पर्वतारोहण को बढ़ावा मिल सके।
मेरा नाम ईशानी है और मैं एक माउंटेनियर हूँ। I belong from Shimla. पिछले कुछ साल से हम माउंटेनियरिंग से जुड़े हुए हैं और हिमाचल में कई एक्सपीडिशंस कर रहे हैं। हमारा एक एम है कि हम माउंटेनियरिंग को प्रमोट करें हिमाचल में, कि टूरिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट माउंटेनियरिंग के लिए, एडवेंचर एक्टिविटीज़ के लिए हिमाचल आए। सेकेंडली कि यहाँ पे जो रेस्क्यू की सुविधा है उस पे सरकार काम करे और ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूवमेंट ला सके। कई सारी डिवाइसेस और टेक्निक्स है रेस्क्यू की जो एक पर्सनल लेवल पर एक टीम अफोर्ड नहीं कर पाती है और अवेलेबल भी नहीं होती है। तो कोई गवर्नमेंट बॉडी हो जिसको हम कांटेक्ट कर सके जो हमें रेस्क्यू इक्विपमेंट अवेलेबल करवाए और रेस्क्यू सर्विसेज के लिए भी सुविधा प्रोवाइड करे।
मेरा नाम है राहुल ठाकुर और मैं शिमला का निवासी हूँ और मैं एक पर्वतारोही हूँ। मुझे तकरीबन 7-8 साल हो गए हैं माउंटेनिंग फील्ड में। जी, एक तो हमारा दो उद्देश्य हमारे ख़ास तौर पर थे। एक तो हम चाह रहे थे कि हिमाचल को जो है, हिमाचल में बहुत सारे पर्वत है, पहाड़ है, तो हमारा मेन मकसद है कि हम हिमाचल को प्रमोट करना चाहते हैं माउंटेनिंग में। और दूसरा हमारा मकसद था सेफ्टी को लेकर कि अगर कोई भी लोग देश दुनिया से क्लाइंब करने हिमाचल आते हैं तो हमारे पास थोड़ा सा सेफ्टी का जो है बहुत ही कम है। तो हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि अगर कोई सेंटर इस तरह का हिमाचल में एक खुल जाता जहाँ पे लोग बेधड़क होकर क्लाइंब कर सके, ताकि हमें पता है कि अगर हम कहीं पे भी कॉल करते हैं तो हमारा रेस्क्यू सेंटर अवेलेबल है, वो हमारी हेल्प करने किसी भी टाइम पर पहुँच सकता है।
मेरा नाम निकिता ठाकुर है और मैं शिमला की ही रहने वाली हूँ। मैं 2019 से माउंटेनियरिंग फील्ड में हूँ और पिछले 2-3 सालों से प्रोफेशनली माउंटेनियरिंग कर रही हूँ। तो अभी जैसे कि इन्होंने कहा, हमारा उद्देश्य क्या है, प्रमोट करना हिमाचल के पर्वतों को। उसके साथ ही हम चाहते हैं कि हमारा यूथ आए, हमारे साथ आए और माउंटेनियरिंग फील्ड में आए। हम चाहते हैं कि यूथ नशे से दूर रहे। हिमाचल में भी नशा बहुत बढ़ गया है और हम इसलिए चाहते हैं कि जैसे स्पोर्ट्स या माउंटेनियरिंग एक्टिविटी में हमारा यूथ आएगा तो वो बाकी की चीज़ों से दूर रहेगा।